नमस्कर दोस्तों सौगत यह आपका फार्मा रोक्स के यूटूब एजुकिस्ने चैनल में तो आज की वीडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्राब्लेम और उसके सॉल्यूसन के बारे में बात करेंगे जैसे कि सरीर में काफी ज़्यादा पस बन रही है तो यहाँ पे जो हम तीन अलग-अलग वीडियो में देख रहे है उस तरह से यहाँ पे आप देखो तो पैर में काफी ज़्यादा पस फार्मेसन हुआ है उसी तरह से यहाँ पे पीठ पे पस काफी ज़्यादा बन चुकी है और यह जो है वो पस को निकाल रहे है तो ऐसे health problem जिसके अंदर पस बनती है जिसे की टाकों में infection होना और पस या टाके पकने की समस्या हो रहे हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह जो stitches ले रहे हैं और फिर वहाँ पर आगे जाके जो है वो पस formation होता है टाके पक गए है ऐसा हम simple language में कहते हैं फिर एक all health problem हम देखे तो सरीर में किसी भी जगा काफी ज़दा जो वो पस बन रहा है फिर तीसरा health problem हम देखे तो गाव जो होता है वहाँ से पानी आता तो यहाँ पर जो आप यह peak में देख रहे हैं इस तरह से यह पानी आता है फिर जो अथा हम problem देखे तो आख से discharge आना कि जो आखों में infection होता है वहाँ पस बनती है और उसके करन वहाँ से भी discharge इस तरह से बाहर आने लगता है फिर जो जखाम होता है गाव होता है वो सड़ना सुरू हो जता है तो यहाँ पे जो हम देख रहे है यह पीक के अंदर तो सड़न होने लगती है वहाँ पे फिर पस बनना सुरू हो जता है कि यह जो इयर में infection हुआ है उसके करन यह कान में से आप देख रहे हैं कि यह जो पस है वो बाहर आ रहा है फिर यहाँ पे भी पस जो है वो चिपका हुआ आप देख सकते है फिर चोट लगना वहाँ पे गाव हो जाना नूकली जिससे जखाम होना तो यह जो सब भी health problem से वो indicate करते है कि पस formation हो रही है सरेर में काफी ज़्यदा जो है वो पस बन रही है और उसके करन काफी ज़्यदा दिक्कती आती है और उसको ठीक करना जो है वो काफी ज़्यदा जरूरी बन जते है वरना क्या होता है कि आसपास के दूसरे जो organs होते है आसपास की जो दूसरे area होते है वहाँ पे भी यह problem create कर सकती तो पस क्या है सबसे पहले वो समझते है तो पस एक ठीक fluid है जो खास कर yellow is color का होता है और जब सरीर में किसी भी जगा पे कोई infection होता है तो वहाँ पे यह pass formation जो होती है तो यह peak में आप अच्छे से समझ पाओगे तो यह आप देख रहे है एक infected area है तो यह वाला जो है skin के उपर हिस्सा है और यह वाला जो skin के अंदर का हिस्सा है तो skin के अंदर क्या हो रहा है कि यह जो bacteria है वो grow कर रहे है अपनी और वो bacteria को kill करने के लिए white blood cell आ रहे है तो जो WBC और white blood cell है और जो bacteria है वो सभी के बीच में क्या होता है एक fighting जैसा होता है मलब कि जो हमारे WBC है वो bacteria को destroy करने के लिए वहाँ पे जमा होते है और वहाँ के जो cell होते है skin के वो भी inval होते है ये process के अंदर तो उसी के करण ये तीनों के combination से वहाँ पे pus बनता है जैसे कि वहाँ पे white blood cell होते है, dead tissue and living organism और dead microorganism वहाँ पे present होती है तो जैसे मैं अब भी समझा है कि जो fighting होती है bacteria and WBC के बीच में उसके करण जो content वहाँ पे तयार होता है कि जहाँ पे जो WBC है वो भी उसमें रहेंगे जहाँ पे ये fighting हो रही है वो area के जो cell है वो भी damage होते है तो वो भी इसके अंदर present होते है और जो bacteria है वो भी ये pulse के अंदर present होते है कुछ जीवित bacteria भी होते है और कुछ मुरूत bacteria भी उसके अंदर present होते है तो ऐसे ही आपको बहुत सरे बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है तो अब हमारी book भी available है कि जैसे हम video में सीखते हैं ऐसे ही detail में book के अंदर भी आपको अलग-अलग chapters मिल जाएगे कि यहाँ पर जो आप देख रहे हैं कि जो हमारी book है decision treatment उसको purchase करके भी आप उसमें से study कर सकते हैं तो पूरी color book भी available है वो भी काफी affordable price में है तो ये दिये गए number पे WhatsApp करके आप ये book को order कर सकते हैं तो आगे समझते हैं पस्ट के जो symptoms तो जहाँ पे पस्ट बनती है वहाँ पे जो person है उसको काफी ज़्यादा जो है वो pain होता है और वहाँ पे सूजना जाती है फिर हम देखे तो पस्ट जो हमारे organs होते हैं जैसे के kidney के अंदर भी ये पस्ट जो हो बन सकती है बाहरी हिस्सों में भी पस्ट बन सकती है फिर discharge जा सकता है कान में से discharge जाना pelvic inflammatory disease में भी पस्ट बनती है especially महिलाओ के अंदर fever and body pain हो सकता है अगर आपके सरीर में पस्ट काफी ज़्यादा बन रही है तो तो अब बात करते है डागनोसिस का तो एक physical examination होता है कि जो doctor होते है वो अच्छे से check करते है फिर जरूत पढ़ने पर blood test किया जाता है infection कोई पता लगाने के लिए अब समझते है treatment के options तो जब पस्ट बनती है तो उसके लिए options अलगर रहते हैं हमारे पास जैसे कि एक option है हमारे पास वो है कि आप जो है वो oral antibiotic prescribe कर सकते है कि जो patients होते है वो oral antibiotics लेते है antibiotic की gel वहाँ पे लगा सकते है cream साते है, injection साते है और उसके powder test because especially यहाँ पे जो है वो bacterial infections ज्यादा involved होते है पस formation के लिए तो antibiotics के option रहते है तो सबसे पहला option है वो है clindamycin का कि यह काफी effective and powerful antibiotic के especially पस को सुखाने के लिए यूज की जाती है जो गाव होते है वहाँ पे sudden ना हो पस दिरे दिरे कम हो जाए तो उसके लिए clindamycin यूज होते है कि जिसका dose रहता है खासकर 150 से लेकर 300 mg दिन में 3 या 4 बर ले सकते है वो खासकर lower dose treatment सुरू की जाती है फिर जहाँ पे वो problem हुई है आप tablet तो ले रहा है patient बट साथ में उसको ये gel भी prescribe की जा सकते है कि जिसके अंदर clindamycin ये nicotinamide की ये gel है तो वो affected area पे लगाने का ये option रहता है तिसरा option हम देखे तो clindamycin का injection भी आता है और उसका जो हम dose देखे तो 600 से 900 mg जितना रहता है IV या फिर intramuscular हर 8 गंटे पे ये dose जो है वो patient जो है वो receive करते है बट injection में कुछ storage condition ध्यान में रखने है कि जब ये injection आपके पास होता है तो 2 से 8 degree Celsius के temperature पे उसको अच्छे से store करना होता है सिद्डिल्याज की drug होने के कारण proper medical supervision में ही उसको use किया जता है prescription के साथ ही चौता है co trimoxazole की जो tablet साथी है उसका एक जिसका dose रहता है खास कर एक tablet दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार की जिसके अंदर trimethopremand selfa mythoxazole रहता है और ये उसका एक famous brand है सैप्टरान करके जो में यहाँ पे देख रहे है पांचवा option है वो है antibiotic का dusting powder की neomycin का अब देख सकते है powder है neosporin brand है उसका फिर साथ में दूसरा एक brand देखो तो वो है neba self करके abort की formulation है ये GSK का neosporin हो गया और Pfizer का ये neba self करके जो product है जो Pfizer और abort दोनों बनाती है जलाने के लिए practice करने के लिए अगर आपको book चाहिए decision treatment जो book है वो ready है कि जो allopathic practice के लिए आप हिंदी में पूरा सीख सकते है हमारी book में से तो ये book अब ready है multi-colored printed book है कि जिसके सभी pages colored है तो ये book को आप जरूर से order कर सकते है order करने के लिए ये दिये गए number पे whatsapp कर सकते है treatment के आगे कुछ options देखे तो वो है neomycin का जो powder रहता है वैसे उसका ointment भी आता है वो भी affected area पे दिन में दो या तीन बार लगाया जा सकता है povidon iodine का powder रहता है वो भी एक antibacterial antiseptic effect देता है कि जिससे जो pus formation हो रही है जो गाव हुआ है वो दिरी-दिरी सूखने लगता है और problem ठीक होने लगता है even जो टाके लिए जाते है especially pregnancy के बाद भी जहाँ पे जो टाके लिए गए होते है वहाँ पे भी ये powder दिया जाता है लगाने के लिए नियोस्पुरिन भी दिया जाता है आठवा option हम देखे तो इसी की cream भी available है so ointment के form में cipladine and betadine करके जिसके अंदर povidone iodine रहता है around 10% जितना अब कुछ ए अंटिबाटिक tablets में देखे तो taxim जो tablet है taxim o cv200 के जिसके अंदर sapphic zim है potassium clevolanate है कि जिसका dose रहता है एक tablet दिन में दो बार या फिर तीन बार ली जा सकती है और हर एक tablet के बीच में at least 8 गंटे का time interval होना जरूरी है next doxycycline का एक option रहता है कि जिसके एक capsule दिन में एक बार या फिर दो बार ऐसा dose रहता है उसका azithromycin अगर 500 mg का है तो एक tablet दिन में एक ही बार सिर्फ तीन दिन का ये course रहता है उसका फिर clevum 625 एक tablet दिन में एक या फिर दिन में दो बार ली जा सकती है फिर उसी content का कि amoxicillin and potassium cleolinate का अगर किसी को tablet से ठीक नहीं हो रहा है pass formation तो उसके लिए ये injection का भी option बनता है फिर c-furexm का ये injection देख रहे हैं सूफा से आप करके कि जिसका dose खास कर रहता है 0.75 से 1.5 gram intra muscular या फिर intra venous लगया जाता है हर 8 गंटे पर फिर nor metrosil plus करके जो आप tablet देख रहे हैं कि जिसके अंदर ornidazol and ofloxacin है तो उसका dose रहता है एक tablet दिन में एक या फिर दो बार फिर monosaf SB जो injection रहता है वो भी एक काफी famous है कि जो ven में लगा जाता है muscles में भी लगा जाता है पर ven में जब लगा जाता है तो उसको dilute किया जाता है कि जिसके अंदर sept reaction and sulbectum रहता है फिर c-furexm oxytil जो Farsap tablet है एक tablet दिन में एक या दो बार उसका dose रहेगा फिर linkum sin कि जिसके अंदर linkum आई सें रहता है ये पिर काफी powerful antibiotic है कि सभी antibiotic ट्राइ कर लिए फिर भी पस नहीं सूख रहा है problem solve नहीं हो रहा है तो ये जो एक option रहता है और 19th option हम देखे तो वो है levofloxacens के tablet का फिर अगर आख में ये problem होती तो उसके लिए eye drops है moxifloxacens के कि एक drop दिन में दो बार patient डाल सकता है फिर getty floxacens के भी eye drops का option रहता है कि एक या दो drop हर दो तिन गंटे पे eyes में डालने होते है फिर ear में होता है तो ear infection जो है वावे परस हो रहे तो ciprofloxacens के eye and ear drops आते है कि एक या दो drop हर दो तिन गंटे पे डालने होते है और एक आखरी option है linear solid का lean 600 करके यहाँ पे हम जो tablets देख रहे है फिर कुछ homeopathic and herbals में भी option है जैसे कि sulfur gel आती है antibacterial वो भी लगाई जा सकती है देखके भी आप काफी अच्छी information ले सकते हैं so good luck and all the best